अब ये नाम आते ही तो आप बोलेंगे निल जी कोटा फेक्टर वर्क्स, येस, कोटा और अलिगड़, मतलब के पास मोडग बोल के जगह है और अलिगड़, वहां पे इनके दो प्लांट्स है, एक बैतरीन बिल्डा ग्रूप कंपनी, और बहुत, मैं इन फेक्ट, पहले मैं मैं में में दिया था, 2021 में दस्तारीक, 2021 और तब भी में वह इजीली टार्गेट सची हुए, और उसके बाद तो घजब का परफॉर्मेंस टॉक ने दिया, चार्सो बहतर रुपे तक के लेबल्स दिखाया और अभी 307 और पिछले कुछ कॉर्टर सेटनी सिमेंट सेक्टर क के लिए मैंने आज भी श्री सिमेंट दिया, फिर डानी ग्रूप की एंट्री, ACC और अमुजा इन में और प्लस जिस तरही के से सारे स्टॉक्स का अगर आप फंडामेंटल्स भी देखिए और टेक्निकल्स भी देखिए तो बहुत जबर्दस मतलब फाउंडेशन बन रहा ह मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में इनके जो कोस्ट को लेकर जो मार्जिन कम वे थे, उन सब को देखते हैं भी लगता है कि ये कंपनी ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, और अब मैं एक चीज़ और कह दू कि ये कंपनी की कैपैसिटी भी इनों ने एक्स सबस्ता लगता है, सरफ सवा टाइम से चल रहा है 1.32, जनरली जो इंडस्टी का स्टैंडर्ड वो करीब तीन से चाट टाइम सका है, और बैक्वर्ड इंटेशन बहुत जबरदस्ता है, इनका जो रॉम मेंटिर्स और लाइन स्टोन की, जो इनकी माइन्स है, वो सब की मुझे और कॉन्फिडेंस आया, और ये स्टोक भी अच्छा करेगा, अब मैं मंगलम सिमेंट के फर्णामेंटल पर आता हूँ, 13-14 के पी मल्टिपल पे सस्ता है स्टोक, और सबसे बढ़िया बात है, जो मैंने हाइस बताया थे, 400 बैस्तर से करेक्ट वावा स्टोक है, यह सेक्टर में तोप लाइन क्योंगी यह कंपनी जिस तरीके का कॉंपिरिटिव स्पेस यह भी और बिल्डा उत्तम के नाम से इनका ब्रैंड है, तो तोप लाइन भी बहुत बढ़िया था, 358 करोर के सामने, 514 करोर का तोप लाइन था, और अगर आप बॉटम लाइन बिसनस तो ट्टम के से सतर पिचतर करोर सालाना कमारी यह कंपनी, 900 करोर की मार्केट के वाली कंपनी है, FIS-DIS करीब 9% से ज्यादा होल्ड करते हैं, और प्रोमोटर्स मैंने बताया ही, बिल्डा ग्रूप और उनके डॉटर्स हैं, और उनमें भी शेरोल्डिंग है, और सचिन बां को ले, 410 और 430 के टामेट के लिए,